तो हम बात कर रहे थे quadratic equation की, ठीक है। quadratic equation का मतलब क्या बताया गया था कि भाई दो डिग्री की इक्वेशन होनी चाहिए और उसमें जो रूट्स होंगे वो दो होंगे, एक्स वाई की जो वैल्यू निकलेगी वो दो निकलेंगी। तो हमने एक तो तरीका बताया था कि बाई फैक्टराइजेशन आप वैल्यू कैसे निकालेंगे, क्यों आदित्य साहब, याद है ना? और दूसरा हमने बताया था कि by doing the perfect square. Perfect square वाला याद है? चलिए एक क्वेश्चन बोल देते हैं आपसे कि two x square plus three x plus four is equal to zero. जरा इसका परफेक्ट स्क्वायर बना के दिखा दीजिए, थोड़ा सा आपको चेक कर लें कि what I have told that is in your mind और नॉट। एक एक बताते हैं, हम करते हैं। कांस्टेंट को ले जाना है कहाँ, अपने घर आरएचएस में। अब क्या करना है, कैसे हटाना है, ऐसे रब कर दें, हाँ, डिवाइडिंग बाय हाफ ऐड कर दें, डिवाइडिंग बाय द टू, ठीक है। तो डिवाइडिंग बाय टू किया तो ये आ जाएगा आपका x square plus three by two x is equal to minus two. अब क्या करना है आपको, अब क्या करना है, हम्म, इट्स वो तो मुझे मालूम स्क्वायर में करेंगे, कैसे करेंगे वही तो आपको आपसे पूछ रहा हूं मैं। मतलब मैं दोनों तरफ थ्री बाई फोर ऐड कर दूंगा, है ना, यही कह रहा हूं ना? नहीं सही मैं कह रहा हूं, थ्री बाई फोर इधर भी ऐड करोगे और थ्री बाई फोर इधर भी ऐड करोगे, ठीक है। हाँ मैं तो तुम कह रहे हो वही मैं कर रहा हूं, तुमने ये नहीं कहा। अच्छा चलिए, आपने क्या कहा कि थ्री बाई टू का थ्री बाई फोर का स्क्वायर, मतलब जो इसका हाफ होता है ना थ्री बाई टू का, या डायरेक्ट, तो इसको थ्री बाई टू का स्क्वायर, थ्री बाई फोर का स्क्वायर इधर ऐड करेंगे और थ्री बाई फोर का स्क्वायर इधर ऐड करेंगे, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये, ये क्वेश्चन मैंने सही दिया है, क्योंकि मुझको ये नहीं मालूम था कि रूट्स कैसे निकलेंगे, हमने तो ऐसे अक्कड़ बक्कड़ करके क्वेश्चन दे दिया है आपको, ठीक है। ये किस चीज़ का स्क्वायर लिखा है, ये लिखा है एक्स प्लस, सॉरी ये क्या लिख रहा हूँ भाई, टू तो हट गया ना, x plus three by two का होल स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, माइनस का थर्टी टू प्लस का <clears throat> नाइन अपान सिक्सटीन, ये कितना आएगा, माइनस ट्वेंटी वन, माइनस कितना बोला आपने, ट्वेंटी थ्री बाई सिक्सटीन। ये आ गया x plus three by two to the whole square. तो इसका होल स्क्वायर हटाओगे तो आ जाएगा under root minus twenty three by sixteen. अब यहीं पे हम अपना काम स्टॉप कर देंगे। ये कैसा नंबर होगा? इमेजनरी। ये नंबर कैसा होगा? इमेजनरी। हमने तो ऐसे लिखा था, हमको नहीं मालूम था क्या हम क्वेश्चन दे रहे हैं, हम तो मेथड जानना चाहते थे। तो मेथड समझ में आ गया। <clears throat> अच्छा, अगर ये निगेटिव टर्म होता है तो प्रोसेस सेम होगा, यहाँ x minus three by two हो जाएगा, ठीक है, बस ये आएगा। हाँ, अगर ये माइनस का फोर ले लेते तो क्वेश्चन निकल आएगा, ठीक है, थोड़ा अगर चेंज कर दे, माइनस फोर कर दे, लेकिन यहीं पर छोड़ दीजिए इसको। तो ये तो आपका हो गया कि किस प्रकार से आप परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं। पार्थ साहब समझ में आई बात? अच्छा, अब बताइए, <clears throat> मैंने नेचर ऑफ द रूट्स के लिए बताया था, आपसे पूछ रहा हूं, आपको एक तरीके से इसको रिकैप कह सकते हैं कि पिछले एपिसोड में आपने देखा। तो नेचर ऑफ द रूट्स के लिए तरीका बताइए, क्या बताया गया था? What will be the nature of roots? Nature of roots बताइए, एक एक पॉइंट बताइए। नेचर ऑफ द रूट्स में क्या करेंगे? इतनी खतरनाक फोटो ना दिखाइए वार साहब, बहुत डर लगता है। पूरी बात बोलिए, पूरी बात बोलिए, पूरी बात बोलिए। हमने <clears throat> नहीं, रूट में वैल्यू बतानी पड़ेगी ना, क्या आप बोल रहे हो? आप कहेंगे जो धराचार्य फार्मूला होता है x is equal to minus b plus minus under yes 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 b square minus four a c upon two a में जो ये रूट के अंदर चीज लिखी होती है इसको क्या कहते हैं? डिस्क्रिमिनेंट। क्या कहते हैं? डिस्क्रिमिनेंट। इसको कैपिटल डी से डिनोट कर लेते हैं। डिनोशन किसी भी तरीके से कर सकते हैं, कैपिटल डी लिखा जाता है। तो ये जो डिस्क्रिमिनेंट है रूट के अंदर का, ये डिसाइड करता है कि what will be the nature of the roots. अब कैसे डिसाइड होगा ये बताओ, इसको डिसाइड कैसे करें हम? पहली बात क्या बता रहा है, इफ डी इज पॉजिटिव बोले तो ग्रेटर देन जीरो, यानी कि पॉजिटिव, तो रूट्स कैसे होंगे? रूट्स विल बी रियल, ठीक है, रूट्स विल बी रियल और हाँ real and unequal, very good. अच्छा, दूसरी कंडीशन क्या थी? <clears throat> दूसरी कंडीशन क्या बताई गई थी?
अगर डी जीरो है, दूसरी कंडीशन थी, तो roots will be real and equal, roots will be real and equal. हम केवल एक रिफ्रेश कर रहे हैं आपको। तीसरा क्या था, if d is less than zero बोले तो negative, then roots will be imaginary. दूसरा नाम बताया था हमने, <clears throat> एक और नाम बताया था हमने, या कॉम्प्लेक्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि कॉम्प्लेक्स में क्या होता है कि रूट के अंदर जो माइनस वन होता है उसको हम आई से डिनोट करते हैं। <clears throat> तो आई के फॉर्म में जो नंबर होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है, ये ग्रेजुएशन इंटरमीडिएट में आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। अच्छा, इतना ही था, और कुछ नेचर ऑफ द रूट्स बताया गया था, क्या था? हाँ, जो चौथी कंडीशन थी कि पॉजिटिव है, रियल है और परफेक्ट स्क्वायर है। एक मिनट, यहां नहीं, हाँ हाँ ऊपर ऊपर। अगर मान लिया यहां पर जो d ग्रेटर देन जीरो है और परफेक्ट स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर, तो रूट्स रियल होंगे, अनइक्वल होंगे, और एक और नाम आएगा इसमें रेशनल, ठीक है। और अगर नॉट परफेक्ट स्क्वायर है, जो फिफ्थ पॉइंट था कि अगर नॉट परफेक्ट स्क्वायर नंबर है तो रूट्स विल बी इरेशनल। तो ये हमने कंडीशंस बताई थी, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आप पहले से पढ़ चुके हैं, केवल आपको रिफ्रेश में कर रहा हूं। एग्जाम्पल दिया कि two x square minus ten x plus k, two x square minus ten x plus k is equal to zero, एक quadratic equation है और कह रहे हैं कि find the value of k for which it has real and equal roots, यानी कि find k if it has real and equal roots, <clears throat> equal roots. तो क्या करेंगे आप? तो पहले तो आपको इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करना पड़ेगा। जो हमारी quadratic equation है स्टैंडर्ड वाली, वो क्या है? कंपेयरिंग बाय, मैं पूरा प्रोसेस बता रहा हूं, comparing by a x square plus b x plus c is equal to zero. यहां पर ए की वैल्यू क्या होगी? टू, बी की वैल्यू क्या होगी? माइनस का टेन, और सी की वैल्यू क्या होगी? के। अब बताइए रियल एंड इक्वल रूट्स की कंडीशन क्या होती है?
तो आप लिखेंगे here because roots are equal, तो d will equal to zero, तो b square minus four a c will equal to zero, रख दीजिए उठा करके, hundred minus four a is two, c is k is equal to zero, तो के की वैल्यू क्या निकलेगी, हंड्रेड अपान एट। कैलकुलेशन करना आता है आपको, कितना आएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो this is the value of k. समझ में आई बात? ये क्विक आपके दिमाग में आना चाहिए कि रियल एंड इक्वल रूट्स के लिए क्या कंडीशन होती है, ठीक है। एक, एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं, x square plus a x minus four, x square plus a x minus four is equal to zero. Question ये कह रहा है कि show that it has real and distinct roots for all real values of a, यानी it has real and distinct मतलब unequal roots for all a, for all real values of a. हाँ, मैं यही जानना चाहता हूं कि आप, हाँ जी, तो सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, अगर क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करना होगा तो आप इसको कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड इक्वेशन से। अब जरा देखिएगा, हमारे स्टैंडर्ड इक्वेशन में स्मॉल ए बी सी आता है, आता है ना, और मेरे क्वेश्चन में भी स्मॉल ए आ गया, तो आप फिर कंपेयर कैपिटल से करिए। तो कंपेयर किससे करेंगे, comparing by capital A x square plus B x plus c, केवल इसलिए कि कंफ्यूजन ना हो। तो ए यहाँ पर क्या है, वन है, बी यहाँ पर क्या है, ए है, सी यहाँ पर क्या है, माइनस फोर है। अब आप पहले डिस्क्रिमिनेंट निकालो, डी क्या होता है, b square minus four a c, तो ये आएगा ए स्क्वायर प्लस सिक्सटीन। जरा समझिएगा, सावधान, ये क्या निगेटिव हो सकता है? ये निगेटिव नहीं हो सकता। तो क्यों? क्योंकि भाई देखिए ये स्क्वायर टर्म है और स्क्वायर टर्म निगेटिव होता नहीं है और उसमें से दूसरा टर्म ऐड किया गया है, तो it can not be negative. अच्छा, क्या ये जीरो हो सकता है? नहीं हो सकता। तो it can not be negative, it can not be zero, only one possibility is this कि it will be always zero, sorry always greater than zero, एक ही चाहे जो वैल्यू हो, यानी आप कहेंगे for all a, for all a, यानी ए की हर वैल्यू के लिए ये ग्रेटर देन जीरो ही होगा। तो ये कंडीशन किसकी होती है, रियल एंड अनइक्वल रूट्स। बस कंडीशन लिख दीजिएगा, क्योंकि ठीक है, नोट करिए इसको।
आपसे कह रहा है ये बताओ कि ये इक्वेशन में ए की हर वैल्यू पे ये रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट देगा। तो मैंने कहा ठीक है डी निकाल लेते हैं, क्योंकि रूट्स को कौन डिसाइड करता है, डी डिसाइड करता है। अब मेरे पास डी आ गया, अब मैंने इसको चेक किया कि क्या ये जीरो हो सकता है, नहीं हो सकता। क्या ये निगेटिव हो सकता है, नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, it will be always greater than zero, ये हमेशा जीरो से बड़ी वैल्यू आएगी, क्योंकि सिक्सटीन में यू आर एडिंग समथिंग, आप सिक्सटीन में कुछ ऐड कर रहे हो ना, तो ग्रेटर देन जीरो किसकी कंडीशन होती है। और आप ए को चाहे जो ले, ले लीजिए, ए की चाहे जो रियल वैल्यू ले लीजिए, रियल की मैं बात कर रहा हूँ, for all real value of A कर देंगे, real value of A, real value of A, not imaginary. ठीक है, नोट करिए इसको। <clears throat> अगला कंडीशन लिखिए, बस कंडीशन याद होनी चाहिएगा, और एक आध जगह थोड़ा सा लफड़ा फंसेगा, उस लफड़े की तरफ हम बढ़ते हैं अभी। देखो कैसे आप सॉल्व उसको टैकल करते हैं, देखो ध्यान से। एक एग्जाम्पल और है कि for find the value of k, ये एक एग्जाम्पल है, एक इक्वेशन लिखी हुई है x square minus four x plus k, x square minus four x plus k, find k, find k for which equation has distinct real roots, equation has distinct real roots, distinct real roots. बताएं, डिस्टिंक्ट बोला है, रियल बोला है, जरा समझिएगा। अगर इन्होंने, अच्छा पहले ये बताइए फिर हम बताते हैं, नहीं पूरा के बताओ क्या होगा ना, वो क्या हो गया हमसे मतलब नहीं है। आप के की वैल्यू बताइए, क्या के क्या होगा, पक्का नहीं, मुझे नहीं मालूम है। चलिए, मतलब एक ग्रेटर बोला तो दूसरा लेस नहीं बोलेगा। मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करता हूँ, मुझे नहीं मालूम क्या होगा। नहीं, अभी हमारे, अ, साहब ने बताया है तो मैं इनको चेक कर देता हूँ। मैं डिस्क्रिमिनेंट निकालता हूँ b square minus four a c, और ये ग्रेटर देन जीरो होगा, होगा, सही बोल रहा हूँ मैं। तो ये हो जाएगा four minus four k greater than zero. आप माइनस को उधर शिफ्ट कर दीजिएगा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, वो गलत कर गए क्या? सिक्सटीन होगा, सॉरी गलत लिखे। हाँ क्या बता रहे हो? फोर के, फोर से डिवाइड कर दो तो फोर ग्रेटर देन के, ये के लेस देन फोर आ रहा है भाई, ग्रेटर कहाँ से आ गया तुम्हारा? ग्रेटर कहाँ से आ गया? ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ। Minus four k is greater than minus sixteen. अब जरा देखिएगा, जब माइनस से मल्टीप्लाई किया जाता है तो इनइक्वलिटी का साइन बदल जाता है, ध्यान रखिएगा। अगर माइनस से मल्टीप्लाई करते हो तो ये साइन बदल जाता है, ये रूल आपको शायद नहीं याद होगा, इसलिए गड़बड़ कर दिया आपने, ठीक है। हाँ, केवल इस केस में होता है कि अगर माइनस से आपने मल्टीप्लाई किया है तो ये साइन बदल जाएगा, ठीक है। दिया हुआ है, एक एग्जाम्पल है, एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपका nine x square plus three k x, nine x square plus three k x mine plus four is equal to zero. Find k for which equation has real roots. Real बोला है उन्होंने, इक्वल अनइक्वल की बात नहीं कर रहे हैं, ये रियल रूट्स हो तब क्या करेंगे, इसे पहले आप नोट करें फिर हम बात करें। पहले तो आप स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करें, फिर रियल रूट्स की कंडीशन लगाएँ, इसके बाद देखें क्या होगा। ये थोड़ा <clears throat> इनइक्वलिटी यहाँ दिक्कत करेगी इस वाले में, पक्का करती है, सबको करती है। हाँ जी, यहाँ तक पहुँचे आप। कंडीशन क्या लगेगी यहाँ पर? हमने इसको कंपेयर किया, ए बी सी की वैल्यू निकाली, क्योंकि नेचर ऑफ द रूट्स की बात हो रही थी तो मैंने डिस्क्रिमिनेंट निकाला, ये नाइन कॉमन ले लिया, मल्टीप्लाई नहीं किया हमने। क्या कंडीशन होगी यहाँ पर?
ग्रेटर देन जीरो पक्का? क्यों ग्रेटर देन जीरो होगा? इक्वल भी तो हो सकता है। तो यहां पर आप लिखेंगे, यहां पर here it is greater or equal to zero, क्योंकि यहां पर रियल भी हो सकते हैं और उन्होंने ये नहीं बोला अनइक्वल है या इक्वल है, तो इक्वल भी हो सकते हैं, क्योंकि इक्वल रूट भी आपके रियल रूट्स होते हैं। जरा समझिएगा। <clears throat> अब यहां पर लफड़ा है, nine k square minus sixteen is greater or equal to zero, nine से डिवाइड कर दो तो k square minus sixteen is greater or equal to zero. अब यहां पर इनइक्वलिटी थोड़ा दिक्कत करती है, रटने की कोशिश मत करना, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखो इसको उधर शिफ्ट अगर मैं कर दूंगा ना तो प्लस माइनस आएगा, जो रूट लगा, लगाना पड़ेगा। रूट के लिए हमारी इनइक्वलिटी साइलेंट रहती है, रूट के लिए हमारी इनइक्वलिटी साइलेंट रहती है। जरा देखो ध्यान से, अगर मैं इसको फैक्टराइज कर दूं k plus four into k minus four is greater or equal to zero कर सकता हूं मैं। अब जरा समझिएगा, ये आपको ध्यान दे रहे होंगे आप, यहां दो चीज का मल्टीप्लाई है, दो चीज का मल्टीप्लाई ग्रेटर देन जीरो कब हो सकता है? दो कंडीशंस यहां है। फर्स्ट कंडीशन में लेके चल रहा हूं, फर्स्ट कंडीशन, ये दो चीज का मल्टीप्लाई है, दो चीज का मल्टीप्लाई ग्रेटर देन जीरो कब हो सकता है? जब या तो दोनों पॉजिटिव हों या तो दोनों निगेटिव हों, एक साथ कंडीशन फॉलो होनी चाहिए। यानी जो फर्स्ट कंडीशन ये हो सकती है कि k minus four should be greater equal to zero, यानी k should be greater or equal to four and k plus four should be greater equal to zero और k is greater or equal to minus four. नहीं समझ में आई बात? अब बताओ ये दोनों कंडीशंस एक साथ फॉलो करनी है तो मैं ये लिखूं या ये लिखूं, दोनों में क्या लिखूं? <clears throat> यानी k should be greater equal to minus four और k should be greater equal to four, क्या मैं लिखूं? <clears throat> दोनों में क्या लिखूं? एक ही कंडीशन भी आ रही है, इन दोनों का मल्टीप्लाई ग्रेटर देन जीरो है, इक्वल टू तो है ही है। तो हमने कहा भाई दो चीज का मल्टीप्लाई पॉजिटिव, ग्रेटर बोले तो पॉजिटिव, पॉजिटिव तभी आएगा या तो दोनों पॉजिटिव हों या तो दोनों निगेटिव हैं। हमने दोनों कंडीशन लगाई, एक आई k greater or equal to four, एक k greater equal to minus four. क्या लें इसमें, क्या लिखिए हम? नहीं समझ में आ रही बात? आप सुनो ध्यान से जरा, माइनस फोर से बड़ी कोई वैल्यू बता, माइनस फोर से बड़ी वैल्यू कोई बताओ। जीरो, क्या जीरो फोर से बड़ा है?
नहीं है ना। यानी कि माइनस फोर से बड़ी वैल्यू जरूरी नहीं है कि फोर से बड़ी हो, नहीं है ना। अब जरा फोर से बड़ी वैल्यू बताओ, <clears throat> फाइव ले लो, कुछ भी ले लो, जस्ट बाद में ले लो, तो फाइव इससे ही बड़ी है, इससे ही बड़ी है, नहीं बड़ी है। तो अगर मैं ग्रेटर देन फोर लिखता हूं तो ये दोनों कंडीशंस को एक साथ फुलफिल कर रहा है कि नहीं कर रहा है? कर रहा है ना। तो इसका मतलब हियर क्या लेंगे हम, k is greater or equal to four. समझ में आई बात? दोनों लोगों को समझ में आ रही बात ना? अब जरा सेकेंड कंडीशन देखिए, सेकेंड कंडीशन जरा सावधान, ये दो चीज का मल्टीप्लाई ग्रेटर देन जीरो है। हमने कहा दो चीज का मल्टीप्लाई ग्रेटर देन जीरो कब आएगा, या तो दोनों नेगेटिव हो जाएं, यानी कि k plus four should be less or equal to zero, बोले तो k is less or equal to minus four और k minus four और नहीं एंड दोनों एक साथ होनी चाहिए ना, k minus four less or equal to zero, k is less or equal to four. अब बताओ इन दोनों में से कौन सी कंडीशन ले जो दोनों को जो है सेटिस्फाई कर रही हो? <clears throat> भाई जो नंबर फोर से लेस होगा, मान लिया थ्री मैं ले लेता हूं, तो थ्री फोर से लेस है लेकिन थ्री माइनस फोर से लेस नहीं है, तो माइनस फोर से लेस नंबर आपके इस कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा है। लेकिन माइनस फोर से छोटा एक नंबर लो कोई, अब माइनस फाइव, तो माइनस फाइव इससे भी छोटा है, इससे भी छोटा है, नहीं है, तो यहां कौन लिया जाएगा, here k is less or equal to minus four. सही बात कही। तो आपकी जो k की वैल्यू है तो क्या निकलेगी, जो Solution आपका निकलेगा, सो k होगा ग्रेटर आर इक्वल टू क्या, four and less or equal to minus four. सही कहा हमने, सही कहा ना। तो k की वैल्यू माइनस फोर से छोटी होगी और फोर से बड़ी होगी। आप चाहो तो अलग अलग लिख दो, k is greater or equal to four और k is less or equal to minus four, अलग अलग कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। X square plus five k x plus sixteen is equal to zero. तो कहा गया find k if equation has no real roots, has no real roots, कोई रियल रूट्स इसमें ना हो। ये भी थोड़ा सा टेक्नोलॉजी वाला क्वेश्चन है, ध्यान से करिएगा।
अच्छा, एक <clears throat> डायरेक्ट आप कर सकते हैं, देखो इधर ध्यान से सुन लीजिएगा। अगर x square minus a square is less than zero हो <clears throat> तो ये होता है x is greater than minus a and less than a, ऐसे डायरेक्ट लिख सकते हो आप, ठीक है। सुनिए ध्यान से, इसको डायरेक्ट कर सकते हैं। अगर x square minus a square less than zero हो तो x is greater than minus a and less than a लिखा जा सकता है, ठीक है। और अगर x square minus a square is greater than zero हो तो x इज उल्टा हो जाएगा, greater than minus a less than a लिखा जा सकता है, लेकिन ये एक साथ नहीं लिखा जा सकता क्योंकि जो नंबर माइनस ए से ग्रेटर होगा वो ए से नहीं, एक मिनट उल्टा लिख दिया, greater than a and less than minus a हो जाएगा, तो ये एक साथ नहीं लिख सकते आप। इसमें x ग्रेटर देन ए अलग करेंगे और x less than minus a अलग करेंगे। आप डायरेक्ट याद भी कर सकते हो, लेकिन जो समझने का तरीका वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और मैं यहाँ भी समझा के ही बताऊंगा आपको, याद मैं नहीं कराऊंगा, लेकिन ये याद कर लीजिएगा, हर जगह आप रटेंगे नहीं आप। हाँ, इसको बताओ कि it has no real roots, यानी कि इट हैज़ इमेजिनरी रूट, या दूसरा नाम क्या है, complex root. Then what will be the value of k. चलिए करिए इसको, कैसे आप लगाएंगे इसको। अब आप लगाइए, हम इधर लगा रहे हैं क्वेश्चन, मैं कंपेयर कर रहा हूं, देखिएगा नहीं। X is greater than minus a and less than a, अगर ग्रेटर है तो x is greater than a and less than minus a, लेकिन इसको एक साथ नहीं लिखा जा सकता क्योंकि इसके बीच में कोई वैल्यू नहीं आ सकती है, कि जो नंबर ए से बड़ा होगा वो माइनस ए छोटा नहीं हो सकता है। तो इसको अलग अलग करते हैं, ये ग्रेटर के लिए था, ये लेस के लिए था, लेकिन आप रटिएगा नहीं यहाँ पर, मैं तरीका आपसे जानना चाहता हूँ। इसको भले एक आध स्टेप लिखिए फिर हम बात करें। नहीं तक किया है ना, हाँ जी वही होता है, ज़रा समझिएगा। एज यहाँ पर जो रूट्स है ना वो रियल नहीं है, यानी कि हम जानते हैं d is less than zero है, है ना, यानी कि twenty five k square minus sixty four is less than zero है। जरा समझिएगा, एक तो डायरेक्ट मैं वैल्यू बताने जा रहा हूं, जो आपका तरीका हमने भी बताया था। आप 25 से इसको डिवाइड कर दीजिएगा, एक डायरेक्ट मेथड बता रहा हूं जो डायरेक्ट आपको करना है, ये डायरेक्ट है। 25 से डिवाइड करो, के को अकेला करो तो k square minus sixty four upon twenty five is less than zero. तो अभी हमने क्या बताया, k is greater than minus under root sixty four upon twenty five और less than sixty four upon twenty five under root, यानी कि minus eight upon five less than k less than eight upon five. ये तो डायरेक्ट तरीका हो गया, ठीक है, क्योंकि हमने उसको याद करवा दिया है आपको कैसे आएगा। अब जरा मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जरा सावधान, इसको मैं रब कर रहा हूं, देखो ध्यान से। हम यहां पे आते हैं, इसके फैक्टर क्या होंगे, इसके फैक्टर होंगे फाइव के प्लस एट और five k minus eight is less than zero बोले तो निगेटिव। अब बताइए दो नंबर्स का या दो फैक्टर्स का मल्टीप्लिकेशन निगेटिव कब होगा? यानी कि फर्स्ट कंडीशन ये आ रही है यहां पर कि फाइव के प्लस एट अगर लेस देन जीरो है, यानी कि k is less than minus eight upon five and, and साथ में होना चाहिए, एक साथ और नहीं, और five k minus eight should be greater than zero, यानी k should be greater than eight upon five. सही कहा मैंने, सही है ना? अब बताइए यहां कंडीशन कौन सी लगाई जाए, कुछ गलत लिख दिया क्या हमने? ये लेस देन जीरो है, ये ग्रेटर देन जीरो है। अब देखिए ध्यान से, क्या ये पॉसिबिलिटी है? यहां ये पॉसिबिलिटी आ सकती है एक साथ? कोई ऐसा नंबर आप चूज कर सकते हैं जो इन दोनों को फॉलो करे? यहां संभव नहीं है। ऐसा नंबर जो माइनस एट, भाई हमने क्या कहा, दोनों को एक साथ होना चाहिए ना, होल्ड करना चाहिए। तो क्या यहां पॉसिबिलिटी हो रही पार्ट साहब? नहीं हो रही है, क्योंकि कोई नंबर माइनस, भाई आप फर्स्ट से नंबर लाइन की हेल्प लिया करिए कि माइनस एट बाई फाइव यहां पर है और एट बाई फाइव यहां पर है, इससे बड़ा और इससे छोटा कोई कॉमन ऐसा नंबर नहीं आ सकता है जो दोनों को सेटिस्फाई करे। सो ये तो पॉसिबिलिटी खत्म हो गई, ये पॉसिबिलिटी यहां पर नहीं है, ठीक है। वहां पर थी पॉसिबिलिटी, ग्रेटर देन केस में आई थी ना कि माइनस फोर से बड़ा और फोर से बड़ा, तो जो नंबर फोर से बड़ा था वो माइनस फोर से भी बड़ा था, लेकिन यहां पर ऐसा कॉमन नंबर नहीं मिल रहा है, सो इट इज नॉट पॉसिबल। तो या ये तो इम्पॉसिबल हो गया, काम खत्म। अच्छा, सेकेंड कंडीशन देखते हैं हम।
सेकेंड कंडीशन भाई हमने कहा ये ग्रेटर देन जीरो हो जाए, यानी five k plus eight is greater than zero, बोले तो k is greater than minus eight upon five and five k minus eight is less than zero, तो k is less than eight upon five. फट से नंबर लाइन को हमने देखा, माइनस एट अपान फाइव यहाँ, प्लस एट अपान फाइव यहाँ, माइनस एट बाई फाइव से बड़ा इधर नंबर आएगा, प्लस एट बाई फाइव से इधर आएगा। ये कॉमन पोर्शन आपका दोनों कंडीशंस को फुलफिल कर रहा है, नहीं कर रहा है। Two p plus one x square minus seven p plus two x minus seven p plus two x plus seven p minus three plus seven p minus three is equal to zero. देखिए क्वेश्चन कह रहे हैं कि it has equal roots, find the value of p. तो पहले आपसे कह रहे हैं, पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं कि what will be the value of p if it has equal roots. अगर ये इसके इक्वल रूट्स हैं तो आपको बताना है कि p की वैल्यू क्या होगी। तो पहले तो आप सॉल्व करिए इसको, फिर हम बात करते हैं कि आगे की। इक्वल रूट्स होने की कंडीशंस लगाइए और p की वैल्यू फाइंड करिए। हम लिख रहे हैं कि आप देखिएगा नहीं है, ये तो कंडीशन आ गई इक्वल रूट्स की, बीस का वन फोर बराबर जीरो। तो इसको खोलिए आप, देखो क्या आता है, पी की वैल्यू निकालिए, हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं। क्वेश्चन में चेक कर रहे हैं कि एक बार ये सही है, two p plus one x square, seven p plus two and seven p minus three, ठीक है। तो ये आएगा forty nine p square plus four plus twenty eight p minus four, ये ब्रैकेट खुलेगा, seven to jar fourteen p square minus six p plus seven p minus three is equal to zero.
ये आएगा आपका <clears throat> forty nine p square plus four plus twenty eight p minus four, ये आएगा fourteen p square plus p. मेरी बात सुनिएगा नहीं, क्योंकि मैं अपने लिए बोल रहा हूँ, नहीं सुन सकते हो अलग की बात है। ब्रैकेट खोल दीजिएगा, forty nine p square plus four plus, जरा आप देख लीजिए कहीं कैलकुलेशन गड़बड़ ना हो, कभी कभी मल्टीप्लाई डिवाइड में थोड़ा जल्दी हो जाता है। Minus four p plus twelve is equal to zero, तो forty nine p square minus fifty six p square क्या आएगा, माइनस का सेवन पी स्क्वायर, सही कह रहा हूँ ना, और प्लस का ट्वेंटी एट माइनस का फोर प्लस का ट्वेंटी फोर पी और प्लस का sixteen is equal to zero, minus से आप डिवाइड कर सकते हैं, तो seven p square minus twenty four p minus sixteen is equal to zero, is it correct? <clears throat> अब आप इसके फैक्टर करिए और पी की वैल्यू फाइंड करिए। एक बार चेक कर लीजिएगा भाई, मैं बार बार ये कहता हूँ, एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। <clears throat> यही आएगा ना, हमने क्या किया है, सिक्सटीन को फोर इंटू फोर कर दिया है, तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट माइनस फोर करेंगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी एट प्लस का फोर पी। यहाँ से सेवन पी कॉमन है तो यहाँ जाएगा पी माइनस फोर और प्लस का फोर कॉमन है, p minus four is equal to zero, यहाँ से पी माइनस फोर कॉमन हो जाएगा, यह आएगा seven p plus four is equal to zero, तो पी की वैल्यू एक तो फोर आएगी, एक पी की value minus four by seven आएगी। ये दोनों पी की वैल्यू आ गई, दोनों आ गई ना। नहीं अपना आप लगाइएगा, आप केवल यस नो बोलिए, इससे मत छांटिएगा, वो तो मैंने ऐसे लगा दिया है। <clears throat> अब देखिए, अब उन्होंने कहा है कि क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि फाइंड पी, ठीक है, आल्सो फाइंड these roots. अब ये रूट्स भी निकालो, एक्स की वैल्यू भी निकालो। देखो यानी आप पी की वैल्यू यहां रखो और यहां से रूट्स निकालिए। तो रूट्स निकालने का तरीका क्या होता है, <clears throat> रूट्स निकालने का सबसे बढ़िया तरीका आप क्या लगा दीजिए, धराचार लगा दीजिए। रूट्स निकालने के यहाँ रूट्स कैसे हैं, इक्वल है ना, तो धराचार लगा दीजिए, ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि धराचार तो आपने पढ़ लिया है ना, भाई धराचार से ही तो डिस्क्रिमिनेंट निकला है। क्योंकि अभी आप पी की वैल्यू रखोगे फिर फैक्टर करोगे, तो फैक्टर क्यों करें भाई, तो इसमें धराचार लगा दीजिए। देखिए पी बाद में रखेंगे हम, तो x की वैल्यू या p रख दीजिए, अदरवाइज कंफ्यूजन हो जाएगा। p रख दीजिए उठा करके। देखो p की पहली वैल्यू रखेंगे, पहले फर्स्ट केस लेंगे when p is equal to four, p को फोर रखो, यहाँ कितना आएगा, नाइन एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस फोर रखो थर्टी एक्स आएगा, यहाँ फोर रखो ट्वेंटी फाइव आएगा। सही कहा आपने, चार दूनी आठ एक नौ, चार सत्ते अट्ठाईस दो तीस, चार सत्ते अट्ठाईस माइनस तीन। अब इसको फैक्टराइज करो, <clears throat> अब मैं नहीं कर रहा हूँ, फैक्टराइज करिए कैसे होगा, इसको फैक्टराइज कर दीजिएगा। और एक बात ध्यान रखिएगा, एक बात, एक बात ध्यान से समझिए, <clears throat> अगर रूट्स इक्वल हैं तो ये मान लीजिए ये परफेक्ट स्क्वायर लिखा हुआ है, किस चीज़ का स्क्वायर लिखा हुआ है, ये, ये लिखा हुआ है three p three x minus five का होल स्क्वायर लिखा नहीं लिखा हुआ है, लिखा है ना। अगर इसको खोलेंगे तो यही तो आएगा। तो जब इसको इक्वल करेंगे तो three x minus five is equal to zero, x की वैल्यू आएगी फाइव बाई थ्री, दोनों वैल्यू फाइव बाई थ्री ही आएंगी, ठीक है। तो ये फाइव बाई थ्री आ गया। अब आप p की वैल्यू ये वाली रख देना, माइनस फोर बाई सेवन, तो दूसरी वैल्यू आ जाएंगी। मतलब जब p की वैल्यू फोर होगी तो ये दो बार वैल्यू आएंगी, five by three and five by three. और जब p की वैल्यू माइनस फोर बाई सेवन होगी तो दो वैल्यू और आएंगी। समझ में आई बात? एक एग्जाम्पल है, मैं एग्जाम्पल इसलिए लिख रहा हूँ, कोई एग्जाम्पल मैं लिख रहा हूँ, एक एक्सरसाइज का भी क्वेश्चन हो सकता है। One plus m square x square plus two m c x plus c square minus a square is equal to zero has equal roots. If ऐसा है, has equal roots, then find the condition, then find the condition. Condition तो लिखी हुई है क्वेश्चन में, लेकिन हमने आपको कंडीशन नहीं लिखी है। हमने कहा वो कंडीशन फाइंड करके बताओ जो इक्वल रूट्स के लिए यहां पर एप्लीकेबल होगी। अब जरा समझिएगा, हमने कहा शॉर्ट में लगाना तो अलग की बात है, लेकिन चूंकि small a small c already question में मेंशन्ड है, तो आप जब इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करोगे तो कैपिटल से करोगे, पहली बात, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा। कंपेयरिंग बाय, मैं क्यों कर रहा हूं, आप करिए, हम करेंगे चुपके चुपके क्वेश्चन लगा रहे हैं, आप देखिएगा नहीं, हम उधर देखेंगे उधर देखना ना शुरू कर देना। कंपेयरिंग बाय अगर इक्वल रूट्स हैं तो कंडीशन निकालो आप, क्या कंडीशन आएगी वहां पर। हाँ, बस इक्वल रूट्स करके आप सॉल्व कर दीजिए, अपने आप वैल्यू निकल आएगी। कंडीशन लिखी हुई है मेरे पास, लेकिन हम बता नहीं रहे, तो मैंने इससे कंपेयर कर दिया। <clears throat> तो ए की वैल्यू आ गई वन प्लस, हाँ हमको लगता है नेट वीक है थोड़ा सा आपका, है ना? क्या आदित्य आपको विजिबल है? हमको लगता है नेट कुछ वीक है। इस क्वेश्चन को अभी हम रिकॉर्डिंग हो रही होगी, इसको देख लीजिएगा एक बार, है ना पार्थ साहब, ठीक है। ए, ए यहाँ पर वन प्लस एम स्क्वायर है, नहीं सुनाई तो पड़ रहा है ना, तो थोड़ा लिखिएगा, मैं बोल रहा हूँ लिखिए। एक इक्वेशन है one plus m square bracket में, बाहर है एक्स स्क्वायर, लिख लिया, plus two m c x plus c square minus a square is equal to zero. इसमें कहा गया है equation has equal roots then find the condition. तो इसको कंपेयर करो और डिस्क्रिमिनेंट को जीरो कर दो। तो b यहां पर क्या होगा, b यहां पर टू एम सी है और कैपिटल C यहां पर है c square minus a square. अब आप जानते हैं कि यहां जो कंडीशन लिखी हुई है कि they are having equal roots, तो आप लिखेंगे as d is equal to zero, बोले तो b square minus four a c is equal to zero. तो रख दीजिए, ये क्या होगा, four m square c square minus four, a है आपका वन प्लस एम स्क्वायर और ये है आपका c square minus a square is equal to zero. इस ब्रैकेट को खोलें, इससे बेहतर है पहले फोर से डिवाइड कर देते हैं क्योंकि फोर हट जाएगा, और ब्रैकेट खोल दीजिए उठा करके, तो आएगा m square c square minus, direct कर रहा हूं मैं, माइनस सी स्क्वायर और प्लस का ए स्क्वायर और माइनस का एम स्क्वायर सी स्क्वायर और प्लस का m square a square is equal to zero. मैंने समझाया नहीं है आपको, हमने फोर से डिवाइड किया है और ब्रैकेट को खुला है और ये माइनस पीछे से भागता भागता अंदर गया है और जहां जहां इसको चेंज करना हो चेंज कर दिया है, ठीक है। एम स्क्वायर सी स्क्वायर कट गया, अकेला सी स्क्वायर इधर है तो c square is equal to a square one plus m square. ये कंडीशंस आपकी आई, ये कंडीशन है आपकी।